दोस्तों, आज जिस केस के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं वो होने वाला है रसिया से। जब एक लोको पायलट अपनी ट्रेन लेकर एक स्टेशन की तरफ बढ़ रहा था और कुछ ही देर बाद वो ट्रूडुआ रेलवे स्टेशन के पास आ भी पहुंचता है। रेलवे स्टेशन पर वो पहुंच ही चुका था तो सबसे पहले उसने ट्रेन को थोड़ा स्लो किया और उसके बाद वेट किया कि वो स्टेशन पर पहुंच जाए। लेकिन स्टेशन पर पहुंचने से पहले ही उसका ध्यान बाहर की तरफ जाता है जहां से वो ट्रेन होकर गुजर रही थी। तो उसने देखा कि एक महिला झाड़ियों में पड़ी हुई है, वो किसी भी तरह की हरकत नहीं कर रही, तो हो ना हो उसने शायद अपनी जान गंवा दी होगी या फिर किसी ने उसके ऊपर हमला किया होगा। तो ये सारी चीजें जानने के लिए वो सबसे पहले तो स्टेशन पर पहुंचता है और उसके बाद वहां पर ट्रेन खड़ी कर देने के बाद स्टेशन मास्टर को इन सभी चीजों की जानकारी देता है। लेकिन स्टेशन मास्टर उस टाइम स्टेशन पर बिल्कुल अकेला था, तो उसने ड्राइवर से कहा कि चलो तुम भी मेरे साथ चलो और हम दोनों ही वहां पर जाकर देख लेंगे कि आखिरकार मामला क्या है। और वो दोनों ही पैदल पैदल आ पहुंचते हैं उस जगह पर जहां पर उस ट्रेन ड्राइवर ने उस महिला को घास में पड़े हुए देखा था। वो लोग उसके पास आते हैं। उसके पास आने के बाद जब उन लोगों ने सबसे पहले उसे देखा तो उन लोगों ने पाया कि इसने एक भी कपड़ा नहीं पहन रखा और इसके सिर पर काफी सारी चोटें लगी हैं, इसके मुंह पर भी काफी सारे वार किए गए हैं और ये काफी ज्यादा क्रिटिकल सिचुएशन में है। लेकिन इतनी चोटें खाने के बाद भी वो महिला अभी तक जीवित थी। तो उन लोगों ने तुरंत एम्बुलेंस का कॉल कर दिया और कुछ ही देर बाद एम्बुलेंस वहां पर आ भी पहुंचती है। उस महिला को ले जाकर हॉस्पिटल में एडमिट करवाया और उसके बाद उसका इलाज चलने लगता है। लेकिन डॉक्टर्स ने उसकी ऐसी हालत को देखकर पहले ही पुलिस को इस बारे में बता दिया था कि वो इस बात को लेकर श्योर नहीं है कि वो इसकी जान बचा ही लेंगे। डॉक्टर्स तो उसे बचाने की कोशिश कर ही रहे थे कि दूसरी तरफ पुलिस भी इस बात की इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे कि असल में ये लड़की कौन है और इसके साथ आखिरी टाइम में क्या हुआ होगा। और इसी तरह इन्वेस्टिगेशन करते करते दो दिन बीत चुके थे, जिसके बाद एक व्यक्ति सामने आता है जिसने आकर ये बात बताई कि जनाब ये तो मेरी वाइफ है। इस आदमी का नाम दिमित्री हेडोफ था और इसने आकर बताया कि जनाब ये तो मेरी पत्नी है और इसका नाम नतालिया टिटोवा है। पुलिस ने पूछा कि इसकी ये हालत कैसे हो गई और क्या तुम्हारे बीच लड़ाई हुई थी? तो उसने कहा कि जनाब ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, दरअसल मैंने तो दो दिन से इसकी मिसिंग कंप्लेंट डाल रखी है और मुझे तो आज सुबह पता चला कि पुलिस को एक गुमनाम लड़की मिली है जिसकी हालत काफी ज्यादा खराब है और उसकी उम्र लगभग 25-26 साल की है और इतनी ही मेरी वाइफ की थी जो कि दो तीन दिन पहले गायब हो गई थी। तो मैं तो सिर्फ इसे चेक करने के लिए आया था और मुझे कोई अंदाजा नहीं था कि ये सच में ही मेरी वाइफ होगी। तो पुलिस ने कहा कि बाकी सब चीजों को छोड़ो और इस बारे में बताओ कि तुमने इसके साथ क्या किया है। तो दिमित्री ने कहा कि जनाब मैंने कुछ भी नहीं किया, ये सिर्फ घर से बाहर गई थी और उसके बाद ये लापता हो गई। मैंने बाद में जाकर पुलिस कंप्लेंट की और उस टाइम से ये गायब ही है। तो पुलिस ने एक चेयर उठाई, उसके ऊपर दिमित्री को आराम से बैठाया और उससे पूछा कि आखिरी टाइम में ऐसा क्या हुआ था जिसके कारण ये सारी की सारी घटना हुई, हमें पूरा एक्सप्लेन करके बताओ। तो दिमित्री ने बताया कि मैं और नतालिया एक बीच के ऊपर पार्टी करने के लिए गए थे क्योंकि हम और हमारे दोस्तों ने मिलकर ये प्लान बनाया था कि हम लोग पूरी रात पार्टी करने वाले हैं और वहां पर जाकर हम सारे के सारे लोग इकट्ठा होकर पार्टी करने भी लगे। लेकिन वहां पर एक व्यक्ति आता है जिसको इस चीज से प्रॉब्लम थी और वो वहीं पर था, जिसके कारण उसने इस बात से साफ इनकार कर दिया कि हम लोग वहां पर पार्टी नहीं कर सकते। और आखिरी में हमारे ग्रुप में काफी सारे लोगों का मूड खराब हुआ, लेकिन अब कर क्या सकते थे। तो हम लोग सारे के सारे अपने अपने घर आ गए और मैंने भी वहां पर काफी सारे ड्रिंक कर रखी थी, जिसके कारण घर पर आते ही मुझे नींद आ गई। मैं घर पर आकर सिर्फ सोने की तैयारी ही कर रहा था कि मेरी वाइफ ने कहा कि अभी उसका ड्रिंक करने का मन है और वो मुझे अपने साथ लेकर जाना चाहती थी, लेकिन मैं पहले ही काफी ज्यादा नशे में था तो मैंने उससे इस बात के लिए इनकार कर दिया और मैं सिर्फ सोना चाहता था। तो उसने कहा कि वो अकेले ही जा रही है और मैं नशे में था, जिसके कारण मैंने इस बात पर ज्यादा ध्यान भी नहीं दिया और मैं सिर्फ सो गया। उसके बाद वो चली गई और अगली सुबह जब मैं उठता हूँ तो वो वापस नहीं लौटी थी। मैंने अपने दोस्तों से संपर्क किया और उनसे पूछा कि क्या वो उनके पास आई है और जिस क्लब के बारे में वो आखिरी बार मुझे बता कर गई थी जब मैं नींदों में था, सोने की तैयारी कर रहा था, तो मैं वहां पर भी जाकर चेक करता हूं, लेकिन उन क्लब वालों ने भी यही बात बताई कि ये महिला यहाँ पर आई थी, उसके बाद वापस चली गई और अब हमें कोई भी अंदाजा नहीं कि वो कहाँ पर गई होगी। दिमित्री ने ये सारी बातें पुलिस को बताई और उसके बाद कहा कि इससे आगे मुझे कुछ भी नहीं पता। और इसी बीच हॉस्पिटल से पुलिस के पास एक कॉल आया जिसमें डॉक्टर्स ने बताया कि नतालिया की मौत हो चुकी है। पुलिस अब उस बंदे को ढूंढना चाहती थी जिसने नतालिया का ये हाल कर दिया, लेकिन पुलिस के पास कोई भी ऐसा एविडेंस नहीं था और ना ही कोई ऐसा सस्पेक्ट उनकी नजर में था जो ये बात बता सके या फिर उससे जाकर वो अंदाजा ले सके कि आखिरकार नतालिया के साथ क्या हुआ था। और ये यहाँ पर होने वाला कोई पहला हादसा नहीं था, जबकि इसके अलावा यहाँ पर और भी हादसे हो चुके थे। जैसे कि उन्नीस सौ चौरानवे में भी दो लड़कियां गायब हो गई थी, जिसमें एक तो 18 साल की लूबा और दूसरी 14 साल की नताशा शामिल थी। लूबा एक कैफे में काम किया करती थी और शाम को अपनी छुट्टी के बाद वो वापस घर पर अपनी दोस्त नताशा के साथ जा रही थी कि अचानक से बीच से ही वो दोनों गायब हो गई और उसके बाद उनका कोई भी पता ठिकाना नहीं लगा। पुलिस को सबसे पहले तो शक क्लब के मैनेजर पर था, क्योंकि पुलिस ने जाकर जब वहां पर इन्वेस्टिगेशन की तो उन्हें पता चला कि इस क्लब के मालिक को लूबा काफी ज्यादा पसंद थी और उसने काफी बार उसे प्रपोज किया था, लेकिन उसने इस बात से साफ इनकार कर दिया। तो हो सकता है उस मैनेजर ने ही लूबा को किडनैप कर लिया हो, उसके साथ जो लड़की नताशा मौजूद थी उसे भी उस टाइम अपने साथ ले लिया हो और उसके बाद अब उन दोनों को निपटा दिया हो। लेकिन काफी सारी इन्वेस्टिगेशन जब पुलिस करती है, वहां पर छानबीन करती है, थोड़ी पूछताछ करती है, तो उन्हें पता चलता है कि इसके पीछे इस क्लब का मैनेजर नहीं जबकि कोई और है, क्योंकि जब ये लड़कियां गायब हुई तब इस क्लब का मैनेजर क्लब में ही मौजूद था। लूबा और नताशा के गायब होते ही लूबा की मां पुलिस के सामने आई और उन्होंने ये बात कही कि अगर किसी ने किडनैप उसे कर लिया हो तो मुझे कोई भी मतलब नहीं, मैं अपना घर बेचकर जितने भी मुझसे पैसे इकट्ठे होंगे मैं उस किडनैपर को देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन प्लीज़ मैं उससे रिक्वेस्ट करती हूँ, आप लोग भी प्लीज़ जितना हो सके मेरी मदद कीजिए, मेरी बात उस किडनैपर तक पहुँचाइए, मैं सारा पैसा उसे देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मेरी रिक्वेस्ट है उस किडनैपर से कि वो मेरी बेटी को वापस लौटा दे। लेकिन इन सब चीज़ों का कोई भी फायदा नहीं हुआ, क्योंकि लूबा और नताशा जब गायब हुई उस टाइम सर्दियों का टाइम था, चारों तरफ बर्फ फैली हुई थी और जैसे ही गर्मियों का सीजन आता है तो वो बर्फ पिघलने लगी और जैसे ही बर्फ पिघली तो जंगल में पुलिस को दो डेड बॉडी मिलती हैं और ये डेड बॉडी थी नताशा और लूबा की। लेकिन इस केस में भी पुलिस के हाथ कुछ भी नहीं लगता और बिल्कुल एक और ऐसा ही हादसा 27 जनवरी उन्नीस सौ अठानवे को भी घटता है, जब 17 साल की स्वेतलाना अपने दोस्तों के साथ बर्थडे पार्टी मनाने के बाद, क्योंकि उसके एक दोस्त का जन्मदिन था तो उन सभी ने मिलकर एक पार्टी ऑर्गेनाइज की थी और वो वहां पर उस पार्टी को काफी देर अटेंड करने के बाद अपने दोस्तों को बोलती है कि यार अब रात होने लगी है और टाइम रहते मुझे घर की तरफ निकल पड़ना चाहिए। तो उसके सारे दोस्तों ने कहा कि चलो ठीक है, हम लोग भी अपने अपने घर जा ही रहे हैं और सारे के सारे दोस्त निकल पड़ते हैं यूं ही। तो स्वेतलाना पहले तो यही डिसाइड करती है कि वो पैदल पैदल ही अपने घर पर चली जाएगी, लेकिन बाद में उसने सोचा कि हो सकता है काफी देर उसे लग जाए और पैदल जाने से पहले ही वो पहुंच सकती है अगर वो किसी कैब को बुक कर ले या फिर किसी से लिफ्ट मांग ले। और इसी तौर पर वो वहीं सड़क पर खड़ी हो जाती है कि पहले अगर कैब आती है तो वो कैब बुक कर लेगी या फिर किसी और बंदे से सहायता मांग लेगी अगर वो पहले आ जाएगा तो। और ऐसे में एक गाड़ी वहां पर आकर रुकती भी है जो कि स्वेतलाना के बिल्कुल आगे आकर खड़ी हो गई। और पहले तो स्वेतलाना भी काफी ज्यादा घबरा गई कि यार मैं तो गाड़ी की वेट कर रही थी, गाड़ी तो आ गई लेकिन मैंने इसे रुकवाया ही नहीं और ये अपने आप ही यहाँ पर क्यों रुक गई, हो सकता है इसके अंदर लुटेरे हों और अब वो मेरे सारा पैसा वगैरह ज्वेलरी वगैरह मुझसे छीन लेंगे। वो इसी बात को लेकर अभी घबरा ही रही थी कि उस गाड़ी का शीशा नीचे होता है और उसके अंदर से एक पुलिस वाला बाहर की तरफ देखता है और उसने कहा कि हे यंग लेडी, क्या आपको मदद की जरूरत है। स्वेतलाना इतना देखते ही थोड़ा कंफर्ट हुई और उसके बाद उस पुलिस वाले ने अपनी आईडी भी उसे दिखाई कि आप प्लीज घबराइएगा मत, मैं पुलिस वाला ही हूँ। स्वेतलाना की सांस में सांस आई और उसने बताया कि मेरा घर यहीं पर है और मैं वहां पर जाना चाहती हूँ, क्या आप प्लीज मुझे ड्रॉप कर देंगे। तो उस पुलिस ऑफिसर ने कहा कि कोई दिक्कत नहीं, मैं भी उसी तरफ जा रहा हूँ, अगर आप चाहें तो मेरे साथ चल सकती हैं। और यही बात उन दोनों के बीच होने के बाद स्वेतलाना आकर उसकी गाड़ी में बैठ गई। कुछ ही देर बाद वो वहां से निकल पड़ते हैं। पुलिस वाला अपनी गाड़ी को एक जंगल की तरफ ले लेता है और वहां पर जाने के बाद जंगल के बीच ही गाड़ी को रोक देता है और उसके बाद स्वेतलाना को बाहर आने के लिए बोलता है। जैसे ही स्वेतलाना बाहर आई तो उसने वहां पर बड़े ही बुरे तरीके से उसका शोषण करना शुरू कर दिया और कुछ ही देर बाद एक भारी हथियार से वो उसके सिर पर भी हमला करने लगता है। वो उसके फेस पर भी काफी सारे अटैक करता है, वो उसकी बाकी सारी जो बॉडी थी उसके ऊपर भी उसने काफी सारे हमले किए, जिसके बाद वो उसे वहीं पर छोड़कर चला गया। लेकिन कुछ ही देर बाद एक और गाड़ी वहां से गुजरती है तो उस गाड़ी वाले का ध्यान उसके ऊपर गया और उसने देखा कि कोई ना कोई बंदा साइड में पड़ा हुआ है। तो उसने उसके पास जाकर जब उसे चेक किया तो उसने पाया कि इसके शरीर पर एक भी कपड़ा नहीं और इसका हाल काफी ज्यादा बेहाल हो चुका है। तो उसने तुरंत एम्बुलेंस के पास कॉल कर दिया और एम्बुलेंस वहां पर आती है और उसे उठाकर अपने साथ हॉस्पिटल लेकर जाती है। लेकिन जैसे ही हॉस्पिटल वो पहुंचे तो वहां पर डॉक्टर्स ने उसकी नब्ज चेक करके ये बात कही, इसकी तो धड़कन रुक चुकी है और अब कोई फायदा नहीं। और ये बात सोचकर कि शायद ये लड़की भी मारी जा चुकी होगी, उसे उठाकर काफी सारी डेड बॉडीज के बीच रख दिया जाता है और पुलिस में कंप्लेंट कर दी गई कि इस तरह का एक केस आया है और इसे भी आकर आप लोग प्लीज कवर कर लीजिए। लेकिन इस बात को बीते हुए लगभग एक डेढ़ घंटा ही बीता होगा कि वो लड़की फिर से दोबारा जिंदा होकर खड़ी हो गई और उस साइड में जैसे ही उसने अपने आसपास काफी सारी लाशों को देखा तो उसने चिल्लाना शुरू कर दिया। ये आवाज सुनकर हॉस्पिटल स्टाफ भी काफी ज्यादा घबरा गया कि यहाँ पर तो सारे के सारे मुर्दा रहते हैं, तो यहाँ से ऐसी ऐसी आवाजें क्यों आ रही है। और जैसे ही डॉक्टर नर्स वहां पर पहुंचते हैं तो उन लोगों ने पाया कि जिस लड़की को अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पर लाया गया था वो अब जिंदा हो चुकी है। तो उसे सबसे पहले इमरजेंसी रूम में भेजा गया और वहां पर उसके सारे के सारे टेस्ट वगैरह किए गए और टेस्ट में ये बात पता चलती है कि ये काफी देर से वहां बर्फ में पड़ी हुई थी तो इसकी धड़कन बिल्कुल बंद हो चुकी थी और इस धड़कन बंद होने के कारण ही डॉक्टर्स ने ये बात सोची कि शायद ये मर गई होगी। लेकिन अब जैसे ही ये नॉर्मल टेम्परेचर में आई तो इसकी धड़कनें बढ़ने लगी और ये फिर से उठ खड़ी हुई। पुलिस वहां पर तब तक आ चुकी थी और जैसे ही पुलिस वालों ने उससे पूछताछ की तो उन्हें पता चलता है कि उसके साथ ये सारा कुछ करने वाला कोई और नहीं जबकि एक पुलिस वाला ही है। ये बात सुनते ही पुलिस वालों का दिमाग घूम गया कि यार हम लोग लोगों की जान बचाते हैं और ये लड़की ये बात बोल रही है कि एक पुलिस वाला था जिसने उसकी ऐसी हालत कर दी, हो ना हो ये सदमे में रही होगी जिसके कारण ये कुछ समझ नहीं पा रही है। उस लड़की का वहां पर काफी दिनों तक इलाज चलता है, लेकिन आखिरकार ये बात समझ में आई कि इसके सिर पर काफी हैवी हथियार से वार किया गया है जिसके कारण अब ये मेंटली स्टेबल नहीं है और इसे नॉर्मल होने में काफी टाइम लगेगा। लेकिन अभी तक पुलिस वालों को सिर्फ इसी बात का पता चल पाया था कि एक लड़की है जो कि अब अपना दिमागी संतुलन खो चुकी है। उसने आखिरी बार सिर्फ एक यही बात बताई थी कि एक पुलिस वाले ने उसे लिफ्ट दी थी और उसके बाद उसकी ये हालत हो गई। और ये मामला उन्नीस सौ चौरानवे से 2012 तक यूं ही चलता रहता है। इसके बीच काफी सारी टीमें आई, काफी सारे डिटेक्टिव आए जो कि इस बात को जानना चाहते थे कि आखिरकार ऐसा इन सभी महिलाओं के साथ कौन कर रहा है। लेकिन सारे के सारे सिर्फ और सिर्फ इसी बात पर रिसर्च कर रहे थे कि जो अब केस आया है आखिरकार इसके पीछे कौन होगा और जो पहले केस हो चुके हैं उनके बारे में कोई भी छानबीन नहीं करता। अगर करता भी तो सिर्फ और सिर्फ मोटा मोटा ये सारी की सारी बातें जानने के बाद कि उनके साथ भी ये कुछ हुआ था, उसके बाद अपने प्रेजेंट वाले केस पर आ जाता और उन्हीं के ऊपर सारी की सारी इन्वेस्टिगेशन करने लगता। लेकिन 2012 में एक डिटेक्टिव ऐसा भी आया जिसने ये बात जानने की कोशिश की कि ये सारा का सारा हादसा, ये सारे मामले कब से यूं चल रहे हैं और सारी की सारी अपनी इन्वेस्टिगेशन के दौरान उसने काफी सारा टाइम लगाया, जिसके बाद उसे पता चलता है कि उन्नीस में ये सारे हादसे होने शुरू हुए थे, जहां पर काफी सारी महिलाओं को टारगेट किया गया और इसी तरह काफी सारी जगह मारकर उन्हें फेंक दिया गया। वो उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर अब तक जितनी भी फाइल आई थी, जितने भी केसेस आए थे, उन सभी को जब डीपली पढ़ता है तो उन्हें पता चलता है कि इन्हीं केसों के बीच एक महिला ऐसी सामने आई थी जिसने ये दावा किया था उसका ये सारा हश्र किसी और ने नहीं जबकि एक पुलिस वाले ने ही किया था। वो लड़की थी स्वेतलाना। तो उसने उसका सारा का सारा रिकॉर्ड पढ़ा और इसके अलावा वहां पर जितनी भी और महिलाओं की जो डेड बॉडी मिली थी उनके पास से जो जो एविडेंस मिले थे उन सभी को जब उसने चेक किया तो उसने पाया कि जिस भी महिला को मारा गया था उसके पास से एक चीज सिमिलर मिली है, वो ये था कि एक स्पेसिफिक गाड़ी के टायर के निशान, और इस तरह के टायर वाली गाड़ियां सिर्फ पुलिस में यूज की जाती हैं। तो उसने उसी स्वेतलाना के केस को और ज्यादा स्टडी करना शुरू किया तो उसे पता चलता है कि उस टाइम जब उस लड़की को मार दिया गया था तो वहां पर जो कमेटी बैठी थी और उन्हें इस बात पर शक हुआ था कि हो ना हो, हो सकता है कोई ना कोई पुलिस वाला ही ऐसा मौजूद होगा जिसने ये काम किया है। तो उस टाइम उन्नीस सौ अट्ठानवे में उस एरिया में जितने भी पुलिस वाले काम किया करते थे उन सभी का डीएनए टेस्ट लिया गया था और बाद में जब उसका रिजल्ट सामने आया तो उस पर किसी ने ध्यान ही नहीं दिया, क्योंकि उस टाइम डीएनए की रिपोर्ट आने में काफी ज्यादा टाइम लग जाया करता था और जब तक ये डीएनए की रिपोर्ट आई तब तक वो केस ही दब चुका था। उसके बाद एक और केस सामने आता है जहां पर पुलिस वालों ने अब वाले केस पर ध्यान देना शुरू कर दिया और जो पिछली बार रिपोर्ट सामने आई थी, जो कत्ल हुआ था, उस पर किसी ने ध्यान ही नहीं दिया। तो अब 2012 में जो इस केस के ऊपर इन्वेस्टिगेशन कर रहा था उसे इस बात का पता चलता है कि उस टाइम जो रिपोर्ट सामने आई थी उसमें यह डिक्लेयर हो चुका था कि एक बंदा पुलिस में ही था जिसने ये कांड रचा था, क्योंकि वो पुलिस वाला उन सारी लड़कियों को अपने साथ जंगल में लेकर जाया करता था और वहां पर जब उनका वो रेप किया करता था और बाद में जब पुलिस वालों को विक्टिम की बॉडी मिला करती थी और उसका पोस्टमार्टम वगैरह किया जाता था तो वहां से उसके कातिल का भी डीएनए उनको मिल गया था और तीन हजार पुलिस वालों का डीएनए तो वो पहले ही मंगवा चुके थे और सिर्फ और सिर्फ इस चीज को चेक करने की जरूरत थी जो कि उन्होंने नहीं किया। लेकिन अब जो ये इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर यहाँ पर आया हुआ है इसने ये सारी चीजें चेक की और उसे पता चल भी गया कि असल में इसके पीछे कौन है। जो इन सारे कारनामों के पीछे था वो था Mikhail Popkov. ये बंदा उस टाइम पुलिस में लगा हुआ था जब ये सारे के सारे कांड रचे जा रहे थे, लेकिन बाद में जब पुलिस वालों का डीएनए वगैरह लिया गया था तो इसने ये जॉब छोड़ दी। बाद में डीएनए वाली रिपोर्ट पर तो काम हुआ नहीं और वो भी नौकरी छोड़ चुका था। तो अब उसने टारगेट बनाना शुरू किया उन महिलाओं को फिर से नॉर्मल तरीके से। अब वो ड्रेस पहनकर नहीं जबकि अपनी पर्सनल गाड़ी लेकर जाता और लिफ्ट देने के बहाने महिलाओं को अपना शिकार बनाया करता था। लेकिन अब पुलिस के पास उसका जब पूरा अता पता आ चुका था तो पुलिस जा पहुंचती है उसके घर पर और उसे अपनी हिरासत में ले लेती है और अपने साथ लाकर उससे पूछताछ करनी शुरू करती है। पहले तो उसने साफ इनकार कर दिया कि जनाब आप लोगों ने एक गलत बंदे को पकड़ लिया है, मैं भी पहले पुलिस में रह चुका हूं, लेकिन इन सभी बातों के बारे में मुझे नहीं पता। तो पुलिस वालों ने पूरा डिटेल से बताया कि जो एक महिला थी इस तरह से उसने अपना बयान दिया था कि उसका शोषण करने वाला कोई और नहीं जबकि एक पुलिस वाला ही था और उस टाइम तुम पुलिस में ही थे, तो पूरी डिटेल से हमें आराम से बात बता दो, नहीं तो हमें थोड़ा अपने वाला तरीका आजमाना पड़ेगा और उसके बारे में तुम भी जानते हो कि हमारा तरीका किस तरह का होता है। तो Mikhail ने इस बात में हाँ भर ली कि चलो जनाब, मैं आप लोगों को सारा कुछ बताने के लिए तैयार हूँ। उसने बताया कि उसके बचपन से ही काफी ज्यादा बुरे हालात थे, जिसके कारण महिलाओं के प्रति उसके दिल में काफी बुरी तरीके से रंजिश बैठ चुकी थी और वो कुछ और नहीं, सिर्फ और सिर्फ इनसे अपना बदला ले रहा था। उसने बताया कि उसका जन्म रसिया के एक छोटे से गांव में हुआ था, लेकिन उसकी माँ काफी ज्यादा पियक्कड़ थी, पूरा का पूरा दिन नशे में टुल रहा करती थी और वो उसे काफी ज्यादा परेशान किया करती थी। तो उसे उसकी दादी अपने साथ लेकर चली गई और जैसे ही वो थोड़ा बड़ा हुआ तो वो वापस अपने माँ के पास जाने की जिद करता है। उसकी दादी अम्मा ने उसे वापस भेज भी दिया, लेकिन उसकी माँ की वही हालत थी कि वो पूरा का पूरा दिन नशे में टुल रहती और कोई भी काम धंधा वगैरह अच्छे से नहीं किया करती थी, सिर्फ और सिर्फ हर रोज कमाना, खाना और सेट होके सो जाना, और इसी तरह उसकी जिंदगी चल रही थी। लेकिन जैसे ही Mikhail वापस अपनी माँ के पास पहुंचता है तो उसे वही सब चीजें फिर से सहन करनी पड़ती है। वापस अपनी दादी अम्मा के पास चला गया और वहीं पर रहकर वो बड़ा हुआ। बड़ा होते होते उसे एक लड़की से प्यार होता है और उन लोगों ने आखिरकार शादी भी कर ली। शादी के बाद उसने अब पुलिस वाली ये जॉब ज्वाइन कर ली और अब वो अपनी पत्नी को इतना ज्यादा टाइम नहीं दे पाता था, क्योंकि पुलिस की जॉब में उसे ड्यूटी पर किसी भी टाइम बुला लिया जाता था और वो अपनी वाइफ के साथ इतना टाइम नहीं बिता पाता। लेकिन जैसे जैसे उसकी और उसकी वाइफ के बीच दूरियां बढ़ती जा रही थी तो इसी बीच उसकी वाइफ किसी और के करीब आ जाती है। इस बारे में Mikhail को पता चल भी गया, लेकिन कभी भी उसने ये जाहिर नहीं होने दिया अपनी वाइफ को कि उसके इस अफेयर के बारे में उसे पता है। वो सिर्फ और सिर्फ अंदर से जलता रहता और इसी बात में घुटता रहता कि मेरी माँ ने भी मेरी कभी केयर नहीं की, अब मेरी लाइफ पार्टनर जो मुझसे काफी ज्यादा प्यार किया करती थी अब वो भी मुझे धोखा दे रही है और किसी और के साथ चक्कर चला रही है। इन्हीं सब बातों को लेकर वो हर रोज ड्यूटी पर आया करता था और वापस चला जाता। लेकिन इसी बीच उसके दिमाग में ये बात आ चुकी थी कि जिस तरह की उसकी माँ पियक्कड़ थी, अब उसकी वाइफ अफेयर किसी और के साथ चला रही है, ये सारे के सारे हमारे शहर में एक कचरे की तरह हैं और इन सब कचरों को मैं ही साफ करूंगा। जिसके चलते वो शाम होते ही, रात होते ही अकेली लड़कियों के पास जाता जो कि पहले ही ड्रिंक कर चुकी होती और उनके पास जाकर उन्हें लिफ्ट ऑफर करता। वो सारी महिलाएं यही बात सोचकर कि ये तो एक पुलिस वाला है, इससे हमें क्या खतरा हो सकता है, उसकी गाड़ी में आकर बैठ भी जाती। और उसने खास बात यह भी बताई कि वो उन सभी महिलाओं से एक बात पूछा करता था कि तुम अभी अभी पार्टी से आई हो, क्या तुम मेरे साथ थोड़ी और पार्टी करना चाहोगी? जंगल में बिल्कुल अकेले में और वहां पर कोई नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ मैं और तुम। काफी सारी ऐसी लड़कियां उसे वहां पर मिली जो कि इस बात के लिए तैयार हो जाती और उसके बाद वो जा पहुंचता जंगल, जहां पर अक्सर काफी सारी लाशें बाद में पुलिस वालों को मिली थी। और वहां पर जाने के बाद सबसे पहले वो उनका यौन उत्पीड़न करता और उसके बाद अपनी माँ की, अपनी वाइफ की सारी की सारी रंजिश उन लड़कियों पर उतार देता। ऐसे में काफी सारी ऐसी लड़कियां भी सामने आए जिनसे Mikhail ये बात पूछता कि क्या तुम मेरे साथ इस इस तरह पार्टी करने के लिए जाना चाहती हो, तो उन लोगों ने जब साफ इनकार कर दिया और उन्होंने ये बात कही कि हम सिर्फ घर जाना चाहते हैं या फिर हमारे घर पर हमारी कोई वेट कर रहा है, तो मैंने उन्हें सही सलामत उनके घर पर भी पहुंचाया था। लेकिन जिनके दिल में ही खोट हो, औरों को धोखा देने के बारे में वो सोच रही हूँ, उनको मैंने कभी नहीं छोड़ा। और इसके चलते उसने ये कबूल किया कि लगभग उसने 25 से 26 ऐसी लड़कियों को अपना शिकार बनाया और वो सारी वो थी जिनकी डेड बॉडी पुलिस को मिल भी चुकी थी। ऐसी ऐसी काफी सारी और भी बॉडी मिली थी, लेकिन उनकी कभी शिनाख्त नहीं हो पाई, जिसके कारण उन्हें इस केस में नहीं गिना गया। लेकिन बाद में Mikhail ने ये बात बताई कि ये जो आंकड़ा है 25-26 नहीं था, असल में ये लगभग 80 से 90 था। और उसकी ये सारी बातें सुनकर सिर्फ एक ही बात समझ में आ रही थी कि अगर हो सकता है उसकी वाइफ उसे धोखा ना देती तो इतने सारे कत्ल वो कभी भी ना करता। इस बारे में आप लोग क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और अगर आप लोगों के पास इस केस से रिलेटेड और कोई भी जानकारी है तो कमेंट बॉक्स में बताइए, या फिर आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज भी डाल सकते हैं। ये रही मेरी इंस्टा आईडी। वैसे मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो जरूर कर लें, क्योंकि वहां पर भी मैं काफी सारी शॉर्ट story अपलोड करता रहता हूं। और ऐसे ही और crime रिलेटेड story देखने के लिए Bloody Files को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और इसी के साथ दोस्तों आज का शाउट आउट बंटी बाजवा को and write a beautiful comment to get a shout out in next video. बहुत जल्द मिलते हैं एक और नए केस के साथ।